नमस्कार students, welcome to s2 classes। और बच्चों क्या हाल है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है? स्टूडेंट्स, हम लोग admission of a partner का चैप्टर कर रहे थे। हमने उसमें change in profit sharing ratio का एक टॉपिक था जिसके अंदर old ratio, new ratio, sacrificing ratio, gain ratio के बारे में डिस्कशन चल रहा था। वो हमने पुराने वीडियो के अंदर सीख लिया है, अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको। आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि valuation and adjustment of goodwill से रिलेटेड है। इस टॉपिक के अंदर हम goodwill की valuation कैसे कैसे करनी है वो हमने जो थर्ड चैप्टर के अंदर सीखा है, एवरेज प्रॉफिट मेथड से, वेटेज एवरेज प्रॉफिट मेथड से, सुपर प्रॉफिट मेथड से, इस तरीके से हम goodwill की valuation करते रहते हैं। वो तो बहुत ईजी है क्योंकि वो तो हम पहले चैप्टर, एक सेपरेट चैप्टर इससे रिलेटेड कर चुके हैं। लेकिन adjustment ऑफ goodwill जो है वो इस चैप्टर के अंदर नया है। goodwill का adjustment किस किस तरीके से करेंगे वो हम, हम इस चैप्टर के अंदर सीखेंगे। देखो क्या है, goodwill एक इंटेंजिबल असेट्स है। पहली बात तो ये कि goodwill की valuation करना बहुत मुश्किल है, ये हम पहले वाले चैप्टर में सीख चुके हैं कि जब कोई पार्टनर आता है या जब कोई फर्म बेची या खरीदी जाती है उस टाइम पे जब दो फर्म बेचने वाले खरीदने वाला दोनों एक जगह पे आके स्टैंड करते हैं, हाँ भाई इतनी goodwill होगी, तो हम वो goodwill की valuation मान लेते हैं। सेल्फ जनरेटेड goodwill को रिकॉर्ड करना मुश्किल होता है, इसलिए उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाते। परचेज goodwill होती है तो उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है। अब हम इसके अंदर adjustment क्या-क्या करेंगे, कौन-कौन से ट्रीटमेंट होंगे, goodwill किस तरीके से होती है वो देखेंगे। देखो goodwill से रिलेटेड टोटल छह टॉपिक आएंगे आपके पास। क्या टॉपिक आएंगे? अलग-अलग तरीके से goodwill लेकर आई जाती है, अलग-अलग goodwill के प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है, अलग-अलग टाइप से adjustment करते हैं। तो goodwill के टॉपिक के अंदर छह तरीके के क्वेश्चन है, स्पेशली सिक्स टाइप्स की goodwill के क्वेश्चंस होंगे। फर्स्ट टाइप तो ये होगा कि goodwill is paid privately, कि भाई जो बंदा आ रहा है वो goodwill privately पे कर रहा है, मतलब कि वो सबके सामने नहीं बता रहा, वो रिकॉर्ड्स में नहीं ले रहा, उसको अलग से पार्टनर्स को privately दे रहा है, ये लो goodwill के पैसे, आप ज्यादा मुंह मत खोलो, चुपचाप बैठे रहो, ठीक है, अंडर टेबल। लेकिन अंडर टेबल नहीं बोल सकते क्यों, बस वो रिकॉर्ड नहीं कर रहा, उसकी रिकॉर्डिंग नहीं करवा रहा, accounts में कोई एंट्री नहीं करवा रहा। तो जब goodwill privately पे की जाती है तो क्या adjustment होगा वो हम सीखेंगे, एक एक ढंग से सीखेंगे, चिंता मत करो। अभी मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन बता रहा हूं कि इनके अंदर होगा क्या, goodwill क्या है, कैसे एडजस्टमेंट्स होंगे। छह adjustment सीखेंगे, दो तीन वीडियो लगेंगे सीखने में, लेकिन अच्छे से समझाऊंगा, चिंता मत करो, मजा आ जाएगा।
सेकंड नंबर है goodwill is bought in cash और चेक, कि जो नया पार्टनर आ रहा है वो goodwill के पैसे, जो उसकी goodwill होती है, सबकी goodwill नहीं लेकर आता, फर्म की goodwill नहीं लेकर आता। देखो क्या होता है, फर्म की goodwill calculate की जाती है, उसमें उस पार्टनर का हिस्सा कितना है वो calculate किया जाता है, उतनी ही goodwill वो लेकर आता है, ठीक है। और इस goodwill का दूसरा नाम बोलते हैं प्रीमियम फॉर goodwill, ठीक है। तो when premium for goodwill is bought in cash और चेक, कैश से भी लेकर आ सकता है, चेक से भी लेकर, दोनों को एक तरीके से ट्रीट सेम ही किया जाता है, दोनों ही लिक्विड असेट्स हैं अपनी, ठीक है। बाय अ न्यू और incoming partner and retained in the business, कि जो goodwill वो लेकर आया उसको हमको बिजनेस के अंदर एज इट इज रखनी है, हमारे को उसको छेड़ना नहीं है। पहला तरीका तो ये हो गया, मतलब कि goodwill के पैसे कैश या चेक में लेकर आया, जिन पार्टनर्स का हिस्सा बनता है उस goodwill में उनको वो दे दिया और उन पार्टनर्स ने goodwill को फर्म के अंदर ही रख के रखा है। ये हो गया सेकंड मेथड। थर्ड मेथड क्या है, goodwill is bought in cash और चेक, कि भाई कोई बंदा goodwill के पैसे कैश या चेक लेकर आ जाए, लेकिन वो पैसे जो है वो फुली या पार्टली पार्टनर जो है वो निकाल ले। जिन पार्टनर्स को जितनी goodwill दी, सपोज सी नाम का बंदे को एडमिट कराया, अब सी जो है ट्वेंटी थाउजेंड की goodwill लेकर आया, तो ए और बी को सपोज टेन टेन थाउजेंड की goodwill मिल रही है, तो उनको बांट दी पहले तो हमने टेन टेन थाउजेंड की goodwill. अब उनसे क्या हुआ कि बांट दी तो उनकी इच्छा हुई यार फर्म के अंदर रखने से अच्छा तो मैं इसको घर ले जाऊं, कहीं और किसी की नजर पड़ जाएगी तो गलत हो जाएगा, ये वो ऐसे वैसे करके मन में सोचा, और दोनों ने दस दस हजार रुपए की goodwill निकाल ली, विड्रॉ कर दिया उसका पैसा, जो कैश आई goodwill और वो उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट हुई और उन्होंने पार्टनर्स ने फुली विड्रॉल कर दिया। ऐसे ही पार्टली भी विड्रॉल कर सकते हैं, दोनों ने सपोज फिफ्टी फिफ्टी परसेंट विड्रॉल कर दिया, तो वो हो गया थर्ड केस, ठीक है। पहली केस में तो goodwill के लेके ही नहीं आ रहा है privately, तो उसमें तो कोई झंझट ही नहीं है। लेकिन जब goodwill लेकर आ जाता है तो झंझट हो जाता है। क्या झंझट हो जाता है कि goodwill को फर्म के अंदर ही पड़े रहने देना है या फिर थर्ड केस के अंदर goodwill को फर्म से निकाल लेना है। तीन केसेस हो गए। अब फोर्थ केस है goodwill is bought in kind. Kind का मतलब होता है किसी वस्तु के रूप में लेकर आना, एज एन असेट्स लेकर आना, ठीक है। उसके बदले फर्नीचर लेकर आ गया और बोला ये furniture as a goodwill treat कर लो, ये machinery as a goodwill treat कर लो। तो वो कुछ चीजें लेकर आ जाए, पैसा नहीं लेकर आए, ठीक है। एक वृद्धाश्रम में जाते हैं तो हम लोग डोनेट करते हैं कैश, तो कैश डोनेट करते हैं और बोलते हैं जो आपकी इच्छा हो वो आप करो अरेंजमेंट। और दूसरा तरीका ये होता है कि हम उनके लिए सामान ले जाते हैं, कुछ खाने पीने की चीज ले जाते हैं, तो वो इन काइंड कहलाता है। क्या कहलाता है? In kind. फिर नेक्स्ट है ये तो था फोर्थ कि भाई सेकंड और थर्ड में कैश और चेक था, फोर्थ में अब काइंड आ गया। अब फिफ्थ वाले में क्या हुआ कि when part of goodwill is bought, कि भाई थोड़ा पैसा लेकर आ रहा है और थोड़ा काइंड में है, मतलब कि थोड़ी तो goodwill लेकर आ रहा है, पार्टली लेकर आ रहा है और बाकी goodwill नहीं लेकर आ रहा है, उसकी ताकत ही नहीं है देने की, बहुत थका हारा परेशान आदमी है, कैपिटल ही बड़ा मुश्किल से दे रहा है, अब वो goodwill के भी पैसे नहीं दे पा रहा, तो थोड़े पैसे goodwill के लेकर आएगा, तो वो केस हो जाएगा फिफ्थ केस। अब सिक्स्थ केस क्या है, when the new partner does not bring his goodwill. <laughs> मना ही कर दिया, अरे नहीं लाऊँगा, जा जो करना है कर ले, नहीं नहीं ऐसे नहीं, प्यार से बोलते भैया सॉरी यार नहीं ला पाऊँगा मेरे को, ऐसे, ठीक है। तो कुल मिलाकर छह केसेस हम लोग goodwill से रिलेटेड स्टडी करेंगे। तो आज से हम चालू करते हैं सबसे पहले फर्स्ट केस से, ठीक है। अब देखते हैं दुनिया कहां तक ले जाती है इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले फर्स्ट केस में क्या लिखा हुआ है, goodwill is paid privately. सबसे पहला केस कि goodwill जो है privately दे दी। तो सीधी सीधी बात है, देखो journal entry is not passed in the books, बस इतना सा याद कर लो यार, छोड़ दो ना, आपको क्या मतलब, बुक्स के अंदर कोई एंट्री पास ही नहीं होगी। तो चुपचाप जब भी लिखा हो ना goodwill is paid privately, तो क्वेश्चन में भूल जाओ ये कोई पॉइंट भी था, हमको इससे कोई मतलब ही नहीं है, adjustment ही नहीं करना है इसका तो कोई भी। चलो आगे चलते हैं, मजा ही नहीं आया। Second, goodwill is bought in cash और cheque by a new और incoming partner and is retained in the business. Retained मतलब होता है बिजनेस में रखना है, ठीक है। तो बंदा कोई है जो goodwill के पैसे कैश या चेक लेकर आ रहा है और वो goodwill पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर ली, और वो पार्टनर अच्छे थे, उन्होंने बोला फर्म में पड़े रहने दो यार, फर्म के पैसे फर्म में पड़े रहे, विड्रॉल नहीं करा उन्होंने उसको, ठीक है। तो क्या condition होगी, सबसे पहले तो कोई बंदा अगर कैश लेकर आता है ना या चेक लेकर आता है तो उसकी एंट्री करते हैं cash account debit, bank account debit, कुछ भी लिख सकते हैं, टू प्रीमियम फॉर goodwill. किस चीज के पैसे लेकर आ रहा है, to premium for goodwill with share of goodwill. ध्यान रखना ये चीज, goodwill नहीं लेकर आ रहा, goodwill में उसका कितना शेयर है वो लेकर आ रहा है, ठीक है। अभी मैंने बताया पूरी फर्म की goodwill अगर पांच लाख है तो फर्म की goodwill थोड़ी ना लेकर आएगा, उस फर्म की goodwill में उस बंदे का कितना हिस्सा है वो लेकर आएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट है, अगर बंदा goodwill लेकर आता है तो यह एंट्री होती है, अगर कोई कैपिटल लेकर आता है तो उसकी क्या एंट्री होती है, तो कैश और bank account debit to partners capital. Goodwill भी लेकर आएगा तो कैश कैपिटल भी लेकर आएगा। कोई भी पार्टनर फर्म में एडमिट होता है तो बिना कैपिटल के किसी को ऐसे एडमिट नहीं करते। कोई बोले मजे मजे में आ गया आ गया, अच्छा कोई बड़ी तोप होती है या कोई ऐसा मजबूर आदमी होता है जिसके पास कैपिटल नहीं होती लेकिन हार्ड वर्किंग है, टाइम देगा वो, तो वो अपन ले भी लेते हैं कभी कभी, वो तो अपनी इच्छा है। लेकिन बाय चांस कैपिटल लेकर आएगा तो भी तो एंट्री पता होनी चाहिए क्या होगी। तो राम अगर कैपिटल लेकर आएगा तो क्या एंट्री होगी, cash account debit to Ram's capital, ठीक है। तो अगर प्रीमियम फॉर goodwill लेकर आ रहा है तो cash account debit to premium for goodwill. अगर कैपिटल के पैसे लेकर आ रहा है तो cash account debit to Ram's capital. ठीक है, इन दोनों को हम मर्ज भी कर सकते हैं, दोनों को ऐड कर दिया, कौन सी, फर्स्ट और सेकंड एंट्री को ऐड कर दिया। तो फर्स्ट और सेकंड एंट्री को ऐड करेंगे तो क्या एंट्री हो जाएगी, cash and bank account debit to partners capital to premium for goodwill. कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो आपको सबको ही आती है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है थर्ड नंबर। ये जो है ना, इसके अंदर क्या है कि जो goodwill आती है, तो कोई बंदा goodwill फर्म के अंदर लेकर आया, उसकी एंट्री करी cash account debit to premium for goodwill, तो वो goodwill को डिस्ट्रीब्यूट भी तो करेंगे पार्टनर्स के बीच में, तो पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री हो जाएगी premium for goodwill account debit to sacrificing partners capital. बाबू बहुत काम की चीज है, sacrificing पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट होगी। अब बाय चांस क्या है, ए बी सी तीन पार्टनर है, उसमें डी को एडमिट कराया, सी का जितना पहले शेयर था उतना ही अभी शेयर है, सी जो है ना गेन कर रहा है ना सेक्रीफाइस कर रहा है, तो अगर डी goodwill के पैसे लेकर आएगा तो सी को हिस्सा नहीं मिलेगा, जो सेक्रीफाइस करेगा, जो त्याग करेगा उसको ही goodwill का हिस्सा मिलेगा, ये याद रख लेना। मतलब हमेशा एंट्री क्या होगी, premium for goodwill account debit to sacrificing partners capital. ठीक है, देखो ये जो एंट्री सारी लिखी हुई है ये हमारे दिमाग में छपी होनी चाहिए, क्योंकि इन एंट्री से रिलेटेड हमारे तीन चैप्टर हैं और तीनों चैप्टर हमको करने हैं भाई साहब, तो अगर याद नहीं रहेंगी तो सत्यानाश हो जाएगा सब कुछ, और सब कुछ याद रहना ही बहुत अच्छी बात है। चलो भाई आगे देखते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट जो है वो नया अकाउंट नहीं खोलते हैं, बोलते हैं यार इतनी सारी लेजर बनानी पड़ती है। अभी सोचो अगर प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट बनाएंगे तो लेजर प्रीमियम फॉर goodwill की भी बनानी पड़ेगी, कैपिटल अकाउंट बनाएंगे कैपिटल अकाउंट की भी लेजर, जो अकाउंट बनाते हैं उसकी लेजर बनानी पड़ती है अगर जर्नल एंट्री में कोई भी नया अकाउंट बना देते हैं तो। तो अब किसी ने समझदार मानुष ने बोला कि भैया ऐसा करो ना, प्रीमियम फॉर goodwill का आप फालतू लेजर क्यों बना रहे हो, इससे अच्छा तो कैपिटल अकाउंट के अंदर ही एंट्री कर लो, मतलब goodwill के पैसे लेकर आए तो उसको भी कैपिटल अकाउंट के अंदर डाल दो। तो सी सपोज एक लाख रुपए की कैपिटल लेकर आया और बीस हजार रुपए की goodwill लेकर आया, तो हम सीधी एक ही एंट्री कर देंगे cash account debit to C's capital, और उसका कैपिटल और goodwill दोनों with share of goodwill and capital, एक एंट्री भी कर सकते हैं। मतलब ये new partners capital plus premium for goodwill की जगह सिर्फ न्यू पार्टनर्स कैपिटल आ जाएगा, प्रीमियम फॉर goodwill के पैसे भी उसी में ही शामिल हो गए, ऐसा भी कर सकते हैं। अच्छा, फिर जब आप goodwill को डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो अभी आपने goodwill को डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री क्या करी, premium for goodwill to sacrificing partners capital. तो आप प्रीमियम फॉर goodwill तो होगा नहीं क्योंकि अकाउंट खोल ही नहीं रहा है, उसका पैसा किसमें डाल दिया, कैपिटल अकाउंट में डाल दिया, तो capital account debit to sacrificing partners capital.
ठीक है, अब आप क्वेश्चन करोगे ना तो सब बढ़िया से समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप सब जने बहुत अच्छे से कर सकते हो। थोड़ा सा दिल लगा के पढ़ाई करो तो बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। ठीक है, illustration नंबर 17 कर रहे हैं, क्या लिखा हुआ है, A B are partner in a firm sharing profit in the ratio three ratio two. दो पार्टनर है ए और बी, इनका ओल्ड रेशो दिया हुआ है three upon five ratio two upon five. ठीक है, A and B give half of their respective share to C. Half of their share, their share मतलब ए ने अपने शेयर का आधा शेयर सी को दिया, बी ने अपने शेयर का आधा शेयर सी को दिया, मतलब ए ने हाफ दिया ऑफ, सेम इसी तरीके से बी ने दिया हाफ। तो अब आप बताओ ए सरेंडर कितना करेगा, तो एज सरेंडर्ड शेयर कितना सरेंडर करेगा, three upon five multiply with one upon two, तो हो जाएगा थ्री अपॉन टेन। ऐसे ही बी कितना सरेंडर करेगा, तो B surrendered share two upon five multiply with one upon two, two upon ten. तो ए का न्यू रेशो, अब ये सी को गेन होगा तो सी इज गेनिंग शेयर या न्यू शेयर, बात एक ही है, जितना सी गेन करेगा उतना ही उसका गेनिंग शेयर होगा या न्यू शेयर होगा। तो अपनी इच्छा है गेन लिखो या न्यू लिखो, आपकी इच्छा है। तो न्यू रेशो भी लिख सकते हैं three upon ten plus two upon ten equals to five upon ten. ठीक है, तो सी का न्यू रेशो कितना हो गया, फाइव अपॉन टेन। अब ए का न्यू रेशो कितना आएगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये सी का न्यू रेशो आया। अब ए का न्यू रेशो निकालते हैं तो ए इज न्यू रेशो, तो ओल्ड रेशो कितना था उसका थ्री अपॉन फाइव, उसमें से थ्री अपॉन टेन सामने वाला सरेंडर कर रहा है तो टेन एलसीएम आ जाएगा, तो सिक्स माइनस थ्री मतलब थ्री अपॉन टेन। ऐसे ही बी का न्यू रेशो कितना आएगा, तो बी का ओल्ड रेशो कितना था two upon five, two upon five में से टू अपॉन टेन सरेंडर कर रहा है तो four minus two upon ten मतलब two upon ten new ratio हो जाएगा। तो तीनों का न्यू रेशो लिख देते हैं, ए बी सी तीनों का न्यू रेशो हो जाएगा three ratio two ratio five. ठीक है, ये तो इनका न्यू रेशो आ गया तीनों का। सेक्रीफाइसिंग रेशो, तो ए ने सेक्रीफाइस करा थ्री अपॉन टेन और बी ने सेक्रीफाइस करा है टू अपॉन टेन। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा, बहुत होशियार हो इतने तो। ठीक है, अब आगे क्या क्वेश्चन में बोल रहा है, C brings his share of premium for goodwill in cash. C जो है वो प्रीमियम फॉर goodwill के पैसे कैसे लेकर आ रहा है, कैश में लेकर आ रहा है। Goodwill of the firm is valued at forty thousand rupees. अब पहली बात तो सी goodwill के पैसे लेकर आ रहा है, तो goodwill फर्म की कितनी है, तो फर्म की goodwill है फोर्टी थाउजेंड रुपीज। अगर फर्म की goodwill फोर्टी थाउजेंड है तो सी की goodwill कितनी होगी, forty thousand into five upon ten मतलब कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज।
सी goodwill कितनी लेकर आएगा? बीस हजार रुपए। ध्यान रखना ये चीज, फर्म की goodwill है चालीस हजार, सी का हिस्सा कितना है? फाइव अपॉन टेन, तो सी goodwill कितनी लेकर आएगा? सी लेकर आएगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। अब सी goodwill लेकर आएगा तो goodwill के पैसे अगर कैश लेकर आते हैं तो उसकी एंट्री पहली पहली एंट्री होती है cash account debit to premium for goodwill. Cash लिखो या बैंक लिखो, बात एक ही है। कितने रुपए लेकर आ रहा है? ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लेकर आ रहा है, तो cash account debit to premium for goodwill twenty thousand rupees. अब ये goodwill के पैसे पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे तो एंट्री हो जाएगी premium for goodwill account debit to sacrificing partners capital. जो सेक्रीफाइस करेगा उसी में ही डिस्ट्रीब्यूट होंगे, तो टू ए टू बी दोनों ही सेक्रीफाइस कर रहे हैं बेचारे, तो बीस हजार रुपए डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे ए और बी में। कौन से रेशो में? थ्री रेशो टू में। थ्री रेशो टू में मतलब ट्वेल्व थाउजेंड और eight thousand rupees. Sacrificing ratio three ratio two. आई बात समझ में? अब कोई बंदा बोले आके कि नहीं सर मजा नहीं आया, प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट आपने ओपन कर लिया, आप मेरे को कैपिटल अकाउंट के थ्रू करके दिखाओ, तो यार बाबू तुम सब कर सकते हो। प्रीमियम फॉर goodwill की जगह पे सिर्फ इतना लिखना है उसके कैपिटल का अकाउंट, मतलब कि ऑल्टरनेटिव मेथड बुक के अंदर भी दिया हुआ है इसलिए बताना पड़ रहा है। Cash account debit to C's capital, बस प्रीमियम फॉर goodwill की जगह क्या लिख दिया, सीज कैपिटल लिख दिया, और फिर एंट्री कर दी C's capital account debit to A to B, बीस हजार, बारह हजार और आठ हजार रुपए। बस प्रीमियम फॉर goodwill की जगह पे सीज कैपिटल लिखना है। हम नया अकाउंट नहीं खोल के हम सीज कैपिटल के थ्रू ही goodwill का adjustment करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। आपको कुछ भी नहीं है, पहले क्वेश्चन में ओल्ड रेशो दिया होगा तो सेक्रीफाइसिंग रेशो जरूर निकाल लेना, न्यू रेशो जरूर निकाल लेना, फिर goodwill के पैसे कैश लेकर आएगा तो कैश या bank account debit to premium for goodwill, फिर प्रीमियम फॉर goodwill को पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करने की, वो सेक्रीफाइसिंग रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो एंट्री हो जाएगी premium for goodwill to sacrificing partners capital. तो स्टूडेंट्स अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, illustration नंबर 18। क्या लिखा हुआ है, A B are partner in a firm sharing profit in the ratio two ratio one. दो पार्टनर है ए और बी, इनका ओल्ड रेशो गिवन है two upon three ratio one upon three. On first April 2020 their capital was 4 lakh and 2 lakh respectively. इन दोनों की कैपिटल दी हुई है 4 लाख रुपए और 2 लाख रुपए। On that date they admitted C as a partner for 1/5 share in the profit. New ratio दिया हुआ है, सी का कितना दिया हुआ है 1/5। New profit sharing ratio of A B C will be three ratio one ratio one, मतलब three upon five ratio one upon five ratio one upon five तीनों का प्रॉफिट sharing रेशो होगा। C bought in 1 lakh as his capital, C जो है वो कैपिटल के लेकर आ रहा है 1 लाख रुपए और goodwill के लेकर आ रहा है 21,000 रुपीस। अब आगे क्या बोल रहा है, as a share of premium आपको जर्नल एंट्रीज पास करनी है। Show capital account of all the partners.
तो इसमें अपन को जर्नल एंट्री भी पास करनी है और कैपिटल अकाउंट भी बनाना है पार्टनर्स का। सबसे पहले कोई पार्टनर अगर कैपिटल और goodwill के पैसे कैश लेकर आता है तो उसकी एंट्री क्या होती है, cash slash bank account debit to premium for goodwill to C's capital. ठीक है, कैपिटल भी लेकर आ रहा है और प्रीमियम फॉर goodwill भी लेकर आ रहा है। कैपिटल कितनी है, वन लाख रुपीज है और प्रीमियम फॉर goodwill है twenty one thousand rupees, total one lakh twenty one thousand rupees लेकर आ रहा है। अब वो प्रीमियम फॉर goodwill के पैसे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स में सेक्रीफाइसिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, तो उसकी एंट्री होगी premium for goodwill account debit to. अब सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स कौन कौन से हैं, उसके लिए हम लोग सेक्रीफाइस रेशियो का फॉर्मूला लगाएंगे। Sacrifice ratio equals to old ratio minus new ratio. अब ए जो है, ए का अपन सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालते हैं तो ओल्ड रेशियो है two upon three minus three upon five new ratio है। इसमें एलसीएम लेंगे फिफ्टीन, नीचे मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन माइनस नाइन, तो वन अपॉन फिफ्टीन जो है ए का सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ गया। ऐसे ही आप बी का सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालेंगे तो one upon three minus one upon five, LCM लेंगे फिफ्टीन, नीचे मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टू अपॉन फिफ्टीन जो है बी का सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ जाएगा। तो ए और बी वन अपॉन फिफ्टीन और टू अपॉन फिफ्टीन सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तो प्रीमियम फॉर goodwill के पैसे to A's capital to B's capital में वन रेशो टू में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। मतलब ट्वेंटी वन थाउजेंड को हम लोग वन रेशो टू में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो सेवनटीन थाउजेंड और फोर्टीन थाउजेंड रुपीज जो है वो इनके बीच में goodwill के पैसे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। अब हमको इसका कैपिटल अकाउंट बनाना है, तो यहां पर हम लोग कैपिटल अकाउंट बना देते हैं। कैपिटल अकाउंट में पार्टनर्स की कैपिटल पहले दी हुई है ए और बी की थ्री लाख, फोर लाख और टू लाख रुपीस, तो ए और बी में लिख देंगे by balance BD four lakh rupees and two lakh rupees दोनों की कैपिटल दी हुई है। फिर उसके बाद फर्स्ट एंट्री करी cash account debit to premium for goodwill to C's capital. अब कैपिटल अकाउंट के अंदर सिर्फ अपन कैपिटल का ही पैसा लिखेंगे, प्रीमियम फॉर goodwill का पैसा नहीं लिखेंगे, तो इसलिए कैपिटल अकाउंट के अंदर लिखेंगे बाय कैश या बैंक, और सी के अंदर अमाउंट लिखेंगे, सी जो है एक लाख की कैपिटल लेकर आ रहा है। फिर उसके बाद सेकंड एंट्री होगी premium for goodwill account debit to A's capital to B's capital, तो दोनों में बाय साइड पे लिख देंगे by premium for goodwill, A और बी में अमाउंट लिख देंगे सेवन थाउजेंड रुपीज और फोर्टीन थाउजेंड रुपीज। इसके बाद हम लोग टोटल लगाएंगे, टोटल लगाने के बाद जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो हो जाएगा टू बैलेंस सीडी, तो four lakh seven thousand rupees and two lakh fourteen thousand rupees और वन लाख रुपीज। अब इसी के साथ कैपिटल अकाउंट कंप्लीट हो गया है। अब इसका एक और भी मेथड है। क्या मेथड है, हम प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट को वापस से ओपन नहीं करें, मतलब ये एक नया अकाउंट नहीं बना के हम लोग सारी एंट्रीज कैपिटल अकाउंट के अंदर ही करें, तो उसकी क्या एंट्री हो जाएगी, cash account debit To C's capital. अब टोटल सीज कैपिटल में goodwill और कैपिटल दोनों का अमाउंट आ जाएगा, मतलब 1,21,000 पूरा अमाउंट आ जाएगा। अब वो सीज कैपिटल हम लोग जो goodwill का पैसा है वो हम सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो sacrificing partner ए और बी है, टोटल 21,000 रुपीज goodwill के पैसे थे, वो 7,000 रुपीज और 14,000 रुपीज ए और बी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे इनके सेक्रीफाइसिंग रेशो में। अब इसका हम लोग कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, तो कैपिटल अकाउंट यहां पर बना लेते हैं। सबसे पहले कैपिटल अकाउंट के अंदर इनकी कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस जो दिया हुआ है बाय बैलेंस बीडी वो लिखेंगे। तो ए और बी की ओपनिंग कैपिटल जो है वो 4 लाख और 2 लाख रुपीज है। उसके बाद सी जो है टोटल 1,21,000 रुपए लेकर आ रहा है, 1,21,000 रुपीज। तो हम लोग बाय कैश या बैंक करेंगे, सी के अंदर अमाउंट लिखेंगे 1,21,000 रुपीज। अब C's capital to A's capital to B's capital, मतलब यहां पर लिखेंगे हम लोग to A's capital to B's capital और बाय साइड पे लिखेंगे बाय सीज कैपिटल। अब सीज कैपिटल अगर आपने बाय साइड पे लिखा है तो अमाउंट किस में आएगा, ए और बी में आएगा, मतलब अमाउंट ए में लिखेंगे 7,000 रुपीज और बी में लिखेंगे 14,000 रुपीज। अगर ए और बी लिख रहे हैं तो अमाउंट किस में आएगा, सी के अंदर आएगा, तो सी के अंदर आ जाएगा 7,000 रुपीज और 14,000 रुपीज टोटल। अब लोग, हम लोग वापस से टोटल लगाएंगे तो पहले की तरह टोटल सेम आ जाएगा, to balance CD, closing balance जो है कैपिटल का वो आ जाएगा 4,07,000 रुपीज, 2,14,000 रुपीज और 1 लाख रुपीज। देखो आंसर दोनों का बैलेंस सीडी जो है दोनों का सेम आएगा, कोई भी बैलेंस सीडी में फर्क नहीं होगा, क्योंकि उनकी कैपिटल भले ही सी 1,21,000 रुपए लेकर आ गया, लेकिन 1,21,000 में से उसने 21,000 रुपए तो पार्टनर्स को दे दिए, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स को, तो इस कारण से कैपिटल में कोई फर्क नहीं आएगा, कैपिटल का क्लोजिंग बैलेंस दोनों का सेम ही रहेगा, दोनों मेथड से सेम रहेगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं, illustration नंबर 19। क्या लिखा हुआ है, Ram Shyam are partner sharing profit and losses in the ratio four ratio one. तो आर और एस जो है इनका ओल्ड रेशो दिया हुआ है four upon five ratio one upon five. They admit Mohan into the partnership on 1st April 2020 for 1/3 share in the future profit. तो न्यू रेशो दिया हुआ है मोहन का 1/3। It was agreed that Ram Shyam Mohan would share future profit equally. अब इनका फ्यूचर में प्रॉफिट इक्वल रहेगा, मतलब 1 रेशो 1 रेशो 1 रहेगा, मतलब 1 upon three ratio 1 upon three ratio 1 upon three तीनों का न्यू प्रॉफिट sharing रेशो रहेगा। Mohan bought in 50,000 as a goodwill for his 1/3 share in the future profit. Profit के अंदर 1/3 जो शेयर है वो goodwill का लेकर आया है, मतलब फर्म की goodwill नहीं दी हुई है, ये फर्म की goodwill का 1/3 पार्ट करके इन्होंने goodwill दी है। फर्म की goodwill कुछ थी, उसका 1/3 करा तो 50,000 आया, वो मोहन अपनी goodwill लेकर आ गया। मोहन को फर्म से मतलब नहीं है, मोहन को 50,000 से मतलब है, 50,000 रुपए की goodwill लेकर आ गया। ठीक है, तो मोहन goodwill लेकर आया है कितनी, 50,000 रुपीज की।
अब हम लोग एंट्री करेंगे goodwill की। goodwill के पैसे कैश या बैंक में लेकर आएगा तो एंट्री होगी cash slash bank account debit to premium for goodwill. अब कितने लेकर आ रहा है? फिफ्टी थाउजेंड रुपीज लेकर आ रहा है। अब प्रीमियम फॉर goodwill को हम लोग सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो एंट्री होगी premium for goodwill account debit to sacrificing partners capital. अब इस क्वेश्चन के अंदर ये जानना बहुत जरूरी है कि सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग सेक्रीफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला लगाएंगे। तो सेक्रीफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला है old ratio minus new ratio. अब सबसे पहले हम लोग आर का सेक्रीफाइसिंग रेशो निकालते हैं। तो आर का ओल्ड रेशो कितना दिया हुआ है? Four upon five minus new ratio है वन अपॉन थ्री। एलसीएम लेंगे फिफ्टीन, नीचे मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन अपॉन फिफ्टीन जो है वो आर का सेक्रीफाइसिंग रेशो आ जाएगा। ऐसे ही आप एस का निकालेंगे तो एस का ओल्ड रेशो है one upon five minus one upon three, तो एलसीएम लेंगे फिफ्टीन, नीचे मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री माइनस फाइव, तो माइनस में टू अपॉन फिफ्टीन आ जाएगा। मतलब कि हमने सेक्रीफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला लगाया और आंसर नेगेटिव में आया। अगर सेक्रीफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला लगाते हैं और आंसर नेगेटिव में आता है मतलब वो गेन कर रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत बढ़िया बात हो गई, नई बात हो गई। अब आप क्या बोलोगे कि सर जो प्रीमियम फॉर goodwill है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, सेक्रीफाइस एक ही बंदा कर रहा है, कौन कर रहा है? आर कर रहा है, तो हमको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज आर को दे देने चाहिए और इस क्वेश्चन को खत्म करना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होगा। देखो क्या है, हम लोग पार्शियलिटी नहीं कर सकते, ओल्ड पार्टनर और न्यू पार्टनर के बीच में कोई पार्शियलिटी नहीं कर सकते। क्या, कैसे पार्शियलिटी? न्यू पार्टनर जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज क्यों लेकर आया है? क्योंकि उसको प्रॉफिट के अंदर हम लोग हिस्सा दे रहे हैं, वो बंदा गेन कर रहा है, इस कारण से वो goodwill के पैसे लेकर आया है, ठीक है। अब जबकि पुराना पार्टनर एक ऐसा है एस नाम का, जो कि उसका प्रॉफिट sharing रेशो चेंज हुआ है, उस कारण से अब वो फ्यूचर में प्रॉफिट ज्यादा कमाएगा, वो भी gaining partner है, उसको भी ज्यादा हिस्सा मिलेगा प्रॉफिट के अंदर। तो ऐसा थोड़ी ना है कि उससे goodwill नहीं मंगाएंगे। जब नए पार्टनर को गेन करने के कारण आप उससे goodwill मंगा रहे हो, तो अगर पुराना पार्टनर गेनिंग है तो उससे भी तो goodwill के पैसे मंगाने पड़ेंगे। तो इस कारण से एस जो है वो gaining partner है और उससे भी हम लोग goodwill के पैसे मंगाएंगे। अब आप बोलोगे सर कितने मंगाएंगे? तो भाई साहब एम जो है उसने वन थर्ड गेन किया था, कितना गेन किया था? वन थर्ड, तो उससे पचास हजार रुपए मंगाए थे। अब ये बंदा जो है वो गेन कर रहा है टू अपॉन फिफ्टींथ, तो उससे टू अपॉन फिफ्टींथ के हिसाब से गेन मंगाएंगे पैसे। अब टू अपॉन फिफ्टीन किसका? तो अपन देखो भाई साहब goodwill ऑफ मोहन, वो थी fifteen thousand, fifty thousand rupees. And share of Mohan कितना था? वन अपॉन थ्री, ठीक है। तो अब हम फर्म की goodwill निकालेंगे। तो फर्म की goodwill निकालने के लिए क्या है, मोहन जितनी goodwill लेकर आया है और मोहन का जो शेयर है उसका रेसिप्रोकल अगर हम कर देते हैं, मतलब वन थर्ड की जगह थ्री अपॉन वन कर देंगे तो फर्म की goodwill आ जाएगी कितनी, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। तो फर्म की goodwill है एक लाख पचास हजार रुपए, उसमें पचास हजार हिस्सा तो मोहन का है क्योंकि वन थर्ड हिस्सा है मोहन का गेन रेशो में। तो ऐसे ही एस जो है उसका गेनिंग शेयर कितना है, टू अपॉन फिफ्टीन है, तो वो टू अपॉन फिफ्टीन के हिसाब से पैसे लेकर आएगा। तो हम एंट्री करेंगे एस कैपिटल अकाउंट डेबिट और यहां पे लिख देंगे to R's capital. Sacrificing partner को क्रेडिट किया है तो gaining partner को डेबिट करेंगे। तो gaining partner को डेबिट करा, sacrificing partner को क्रेडिट करा। आप gaining partner एस है तो एस का गेन रेशियो कितना है, टू अपॉन फिफ्टीन। तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का टू अपॉन फिफ्टींथ पार्ट वो लेकर आएगा, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज वो भी goodwill लेकर आएगा। नया पार्टनर पचास हजार की goodwill लेकर आ रहा है तो अगर पुराना पार्टनर गेन कर रहा है तो वो भी बीस हजार रुपए की goodwill लेकर आएगा और टोटल सत्तर हजार रुपए आर के खाते में चले जाएंगे। आप चाहो तो चेक करना चाहो तो आर सेक्रीफाइस कर रहा था सेवन अपॉन फिफ्टीन और one lakh fifty thousand rupees firm की goodwill है, आप चेक कर सकते हो सेवेंटी थाउजेंड रुपीज टोटल उसके पास आने चाहिए। और दे दिए हमने उसको, क्योंकि बंदा सेक्रीफाइस कर रहा है तो उसको goodwill के पैसे तो देने चाहिए ना। अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप क्या करोगे, sacrificing partner देखोगे कि आर है और चुपचाप उसको आर को जो है पचास हजार रुपए दे दो। नहीं, आर पचास हजार के लायक नहीं है बेटा, आर सत्तर हजार के लायक है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग उसको बीस हजार रुपए और एस से एम से दिलाएंगे, एस से दिलाएंगे, दोनों से, और टोटल उसको सत्तर हजार रुपए दिलाएंगे। अब नेक्स्ट टॉपिक है accounting treatment of goodwill existing in the books. अगर बुक्स के अंदर goodwill अकाउंट पहले से ही एग्जिस्ट कर रहा हो तो इसका adjustment किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले इसके दो तरीके हैं समझ, समझने के लिए। देखो, goodwill अकाउंट को जो आपका पुराना goodwill है पहले से आपकी बुक्स के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, उस goodwill अकाउंट को सबसे पहले हम राइट ऑफ करेंगे। तो पुरानी goodwill को अगर आप राइट ऑफ करोगे तो एक मेथड हो जाएगा। दूसरा मेथड कौन सा है, to retain the existing goodwill in the books, कि भाई पुरानी goodwill को बुक्स के अंदर रख के रखो। दो तरीके हैं, पहला तो पुरानी जो एग्जिस्टिंग goodwill है उसको आप हटा दो, दूसरा तरीका यह है कि पुरानी goodwill को आप बुक्स के अंदर रख के रखो। अगर पुरानी goodwill को हम बुक्स में से हटा देते हैं, राइट ऑफ कर देते हैं, तो उसकी एंट्री होती है, goodwill अपनी असेट्स होती है और उसको खत्म करने के लिए हम लोग क्रेडिट करते हैं। तो old partners capital account debit to goodwill, ये हम पुराने चैप्टर के अंदर भी स्टडी कर चुके हैं। पुरानी goodwill को खत्म करने की एंट्री होती है old partners capital account debit to goodwill. अगर आप उसको राइट ऑफ नहीं करना चाहते हो तो क्या करेंगे, तो हम लोग क्या करते हैं उसको कि जैसे आपके पास goodwill थी बुक्स के अंदर वन लाख रुपीस की, बुक्स के अंदर goodwill कितनी है? वन लाख रुपीस की। और एडमिशन के टाइम पे goodwill की रिवैल्यूएशन की गई तो two lakh fifty thousand rupees आया। बुक्स के अंदर आपकी goodwill है वन लाख रुपीस, एडमिशन के टाइम पे goodwill आई two lakh fifty thousand rupees, तो जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीस की goodwill इंक्रीज हुई है उसमें से नए पार्टनर का शेयर कितना होगा वो अपन निकाल के उससे उतनी goodwill मंगा लेंगे। मतलब difference निकालेंगे, बुक वैल्यू और मार्केट प्रेजेंट वैल्यू, इन दोनों का difference निकालेंगे। जो difference आएगा उसका one third share, one fourth share, जितने के लिए भी वो नया पार्टनर एडमिट हो रहा है उतना शेयर उससे मंगाएंगे और वो goodwill मानेंगे। ठीक है, तो दो तरीके हो गए, पुरानी goodwill को राइट ऑफ करना और नहीं तो फिर पुरानी goodwill को कंटिन्यू रखना। अब जैसे illustration नंबर ट्वेंटी है उसके अंदर क्या बोल रहा है, X Y are partner in a firm sharing profit in the ratio four ratio three. दो पार्टनर है, इनका ओल्ड रेशो दिया हुआ है four upon seven ratio three upon seven. On first April two thousand twenty they admitted Z as a partner. उन्होंने Z को एडमिट कराया तो न्यू रेशो Z का। अब Z bought in one lakh for his capital and twenty one thousand for one third share of goodwill in the premium of goodwill premium, मतलब Z का जो शेयर है वो वन थर्ड है। अब वो goodwill कितनी लेकर आ रहा है, तो Z goodwill जो है वो है ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज की। ठीक है, on Z's admission goodwill existed in the books of the firm is twenty eight thousand rupees. Goodwill जो बुक्स के अंदर है वो कितनी है, ट्वेंटी एट थाउजेंड की अवेलेबल है। ठीक है, अब यहाँ पे कैपिटल जो है Z की वो कितनी है, वन लाख रुपीज है। तो आप ध्यान से समझो, Z जो goodwill लेकर आ रहा है वो है ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज और बुक्स के अंदर पहले से ट्वेंटी एट थाउजेंड की goodwill अवेलेबल है। तो अब आप क्या करोगे इस टाइम पे नेसेसरी adjustment एंट्रीज बताओ। तो पहली बात तो ये ध्यान से समझना, अगर old ratio of old partner given होता है and new ratio of new partner given होता है और कुछ भी नहीं दिया हुआ होता है तो फिर सेक्रीफाइसिंग रेशो ओल्ड रेशो ही होता है, ये बात ध्यान रखना। मतलब एक्स और वाई का सेक्रीफाइसिंग रेशो क्या होगा, फोर रेशो थ्री होगा। सबसे पहले तो ये बात आप अपने दिमाग में सेट कर लो, कर ली, बिल्कुल बढ़िया। मतलब सेक्रीफाइसिंग रेशो जो है एक्स और वाई का वो कितना है, फोर रेशो थ्री है। अब उसके बाद हम लोग एंट्रीज करने जा रहे हैं, तो हमारी goodwill बुक्स के अंदर एग्जिस्ट कितनी कर रही है, ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज एग्जिस्ट कर रही है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो हमारी एग्जिस्टिंग goodwill है, पुरानी goodwill जो फर्म की है उसको हम खत्म करेंगे, उसको हम राइट ऑफ करेंगे। तो goodwill असेट्स होती है, राइट ऑफ करने के लिए उसको क्रेडिट करते हैं, तो ओल्ड पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट होती है क्योंकि उस पर पुराने पार्टनर्स का अधिकार होता है, तो old partners capital to goodwill इसकी एंट्री होती है। मतलब ओल्ड पार्टनर कौन है, एक्स और वाई, तो X capital account debit, Y capital account debit to goodwill हो जाएगी। अब goodwill है कितनी बुक्स के अंदर, ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज है।
तो 28,000 की goodwill को हम ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, मतलब 4 रेशो 3 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो 16,000 और 12,000 रुपीज जो है एक्स और वाई को goodwill राइट ऑफ कर लेंगे ओल्ड रेशो में, ठीक है। पुरानी goodwill खत्म हो गई, अब मैटर खत्म हो गया। अब आप जैसे ट्रीटमेंट करते हो वैसे करो, मतलब कि Z जो है कैपिटल और goodwill के पैसे लेकर आ रहा है तो उसकी एंट्री करो। तो क्या एंट्री होती है, बैंक अकाउंट डेबिट या cash account debit to Z's capital to premium for goodwill, ठीक है। अब Z कितना कैपिटल है, 1 लाख रुपीस की, और goodwill कितनी है, 21,000 रुपीस की, टोटल 1,21,000 रुपीस के लेकर आ रहा है। अब प्रीमियम फॉर goodwill को हम लोग sacrificing partner में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो premium for goodwill account debit to X to Y. अब मैंने बताया ओल्ड रेशो गिवन है और न्यू रेशो जो बताया था, सेक्रीफाइसिंग रेशो क्या आएगा इनका, 4 रेशो 3 आएगा। तो 21,000 को हम लोग 4 रेशो 3 में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, मतलब 12,000 रुपीज और 9,000 रुपीज में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। तो ये एंट्री खत्म हो गई। इस क्वेश्चन में क्या था, goodwill जो एग्जिस्ट कर रही थी हमारी बुक्स के अंदर उसको हमने राइट ऑफ कर दिया, और फिर जैसे कैश लेकर आता है cash to premium for goodwill to capital और premium for goodwill to sacrificing partners capital, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब हम नेक्स्ट illustration कर रहे हैं, illustration नंबर 21। क्या लिखा हुआ है, Raman and Chaman are partner sharing profit equally. तो आर और एस का ओल्ड रेशो दिया हुआ है 1/2 ratio 1/2। They admitted Boman for 1/3 share in the profit with effect from ये ये, तो न्यू रेशो जो है वो बमन का है कितना, 1/3। Goodwill was valued at 5 lakh rupees. Firm की goodwill दी हुई है कितनी, 5 लाख रुपीस, ठीक है। ये वैल्यूड goodwill है, ध्यान रखना ये चीज। वैल्यूड goodwill अलग होती है और एग्जिस्टिंग goodwill या बुक्स goodwill अलग होती है। बुक्स में पहले से पुराने टाइम से goodwill कितनी है वो अलग होती है, ध्यान रखना ये चीज। एग्जिस्टिंग goodwill जो है वो पहले की होती है, कुछ साल पहले की। अभी जब एडमिशन कराई जाती है पार्टनर की, उस टाइम पे हम लोग वापस से goodwill की valuation करवाते हैं, तो वो दी हुई है कितनी, 5 लाख रुपीस दी हुई है। Goodwill exist in the balance sheet at 2 lakh rupees. Existing goodwill जो है वो है 2 लाख रुपीस, मतलब पहले से 2 लाख रुपए की goodwill बुक्स के अंदर शो कर रखी है और वैसे अभी 5 लाख रुपए की goodwill है। It was agreed that partners to carry forward the existing goodwill at its book value. मतलब उन्होंने ये बोला कि जो पहले 2 लाख रुपए की goodwill पड़ी है हम उसको एज इट इज कंटिन्यू करना चाह रहे हैं, हम 2 लाख की goodwill को खत्म नहीं करना चाहते हैं। कोई बात नहीं यार, तुम, तुम्हारी मर्जी है, तुम मालिक हो यार, कुछ भी कर सकते हो। तो क्या करेंगे, तो मैंने बताया था कि difference निकालेंगे, तो 5 लाख और 2 लाख का difference निकालेंगे। तो 5 लाख और 2 लाख का difference निकालेंगे तो वो आएगा 3 लाख रुपीस का।
तो थ्री लाख में सामने वाला बंदा जो एडमिट हो रहा है उसमें उसका कितना हिस्सा है, तो उसका वन थर्ड हिस्सा है। तो थ्री लाख में वन थर्ड हिस्सा मतलब वो बंदा एक लाख रुपए की goodwill लेकर आएगा। जो हमारी एग्जिस्टिंग goodwill है और जो रिवैल्यूड goodwill है दोनों का difference निकालेंगे, उसमें जो एडमिट हो रहा है पार्टनर उसका कितना शेयर है उसके हिसाब से वो goodwill लेकर आ जाएगा। अब बोल रहे हैं Boman bought his share of goodwill by cheque. Boman जो है वो goodwill के पैसे चेक से लेकर आया। अगर चेक से लेकर आता है तो एंट्री करते हैं bank account debit to premium for goodwill. तो कितने goodwill के पैसे लेकर आएगा, वन लाख रुपीस लेकर आएगा। अभी अभी हमने निकाला कि एग्जिस्टिंग goodwill और जो goodwill हमने रिवैल्यूड करवाई उनका difference में उसका कितना शेयर बनता है उतनी वो goodwill लेकर आएगा, मतलब वन लाख की goodwill लेकर आएगा। फिर premium for goodwill to sacrificing partners capital, तो टू are to S. हमको न्यू रेशो नहीं दिया हुआ है तो ओल्ड रेशो को ही सेक्रीफाइसिंग रेशो मानेंगे, तो इनका ओल्ड रेशो वन रेशो वन है तो सेक्रीफाइस भी इक्वली करेंगे, मतलब फिफ्टी थाउजेंड रुपीज और फिफ्टी थाउजेंड रुपीज इनका सेक्रीफाइसिंग रेशो आ जाएगा। ध्यान रखना ये चीज, ठीक है। अगर goodwill को राइट ऑफ करना है तो पहले क्या करते हैं, इस दो लाख वाली goodwill को राइट ऑफ कर देते और फिर पांच लाख का वन थर्ड इससे goodwill मंगाते। अगर राइट ऑफ करते तो दो लाख की राइट ऑफ करते और पांच लाख के हिसाब से मंगाते उससे पैसे, लेकिन बोला नहीं दो लाख तो रखनी है, तो दो लाख रखनी है तो दो लाख और पांच लाख का difference निकाला तीन लाख रुपए, उसका शेयर मंगाया। मतलब कि अभी तीन लाख का वन थर्ड निकाला और अगर पहले वाला क्वेश्चन होता, राइट ऑफ करने वाला क्वेश्चन होता तो पांच लाख का वन थर्ड मंगाते उससे। ठीक है, आपको difference समझ में आ गया होगा। और इसी के साथ हम ये टॉपिक को यहीं पे ओवर करते हैं। आने वाले वीडियो के अंदर हम लोग goodwill का थर्ड मेथड सीखेंगे। इस वीडियो के अंदर हमने goodwill के दो मेथड सीखे कि goodwill is paid privately, कि भाई Privately पार्टनर को दे देगा तो उसमें तो कोई एंट्री करनी ही नहीं है। सेकंड मेथड हमने सीखा था कि goodwill जो है कैश या बैंक से लेकर आए और वो goodwill का पैसा फर्म के अंदर ही पड़ा रहेगा, पार्टनर उसको नहीं निकाल रहे। देखो अभी तक आपने जितने भी क्वेश्चन देखे उनमें किसी में भी पार्टनर ने कोई भी goodwill के पैसे फर्म से नहीं निकाले, लेकिन अगले वाले वीडियो के अंदर ऐसा नहीं होगा, उसमें से कुछ पैसा पार्टनर अपने घर पे ले जाएंगे फर्म में से निकाल के।